हेलो फ्रेंड्स वल्कम तो दे चैनल ऑफ ओवर स्मार्ट स्मार्ट तो सभी बनते है अब हम बनेंगे ओवर स्मार्ट तो दोस्तो आज मेरे पास है एक जन्वीन कॉपी ऑफ सैमसंग तो सब्सक्न कि ऑफ सैकल हो आज समसंग ने सेर्चे वह रहता है अगर को सैंसीट्फ पाइल क्या है और टीलीट से दिलीट करते है तो क्यों को डिलीट हो द दीलीट Пока यह वर समेडा हो मेरे ने सब्सक्राइब कर सकते हैं कि है एक च्राइक क्लूबनगी कर लिखें गर एसे खता है against the कि ये बहुत जोक्राइब क्लीग में सीधित क्ला संक्राइब की चापनिट कर सेरी तो क्योट है नहें जांबकी विल सकते हैं कोई option recycle bin का नहीं मिलता है तो हमें क्या करना है तो friends सबसे पहले हम इसमें type करते है gallery सबसे पहले हमें कहा जाना है first step त्यान से देखिएगा first step है gallery में जाना हम gallery में जाते हैं मान लिजे कि ये सर्फ example है मैं gallery type करता हूँ ये देखिए मैं gallery में जा रहा हूँ क्योंकि मुझे एक फोटो मान ले कि वह फोटो मेरे sensitive है ये फोटो को मैं click करता हूँ मान ले जे कि ये फोटो sensitive है मुझे इसे पर्मेनेटर डिलीट करना है तो मैं जब इसे delete option में click करता हूँ तो इसमें आता है move to recycle bin जले इसे click कर देता है तो ये क्या हो आप recycle bin में store होगे लेकि नम चाहते है नहीं हम इसे के लिए delete हो जाए तो आपको क्या करना है आपको gallery में ये 3 dots देख रहे है उपर अपर right side में इसम अपर right side में देखे हो दोस्तो ये 3 dots देख रहे है आपको gallery में जाना है तीन डॉट्स पे click करना है और फिर recycle bin में जाना है recycle bin में चले गए तो आपको वो data दिख जाएगा जो आपने delete किया अप चाहते है कि आप इसे भी यहां से delete करें तो आपको यहां पे अपर right corner में दिखेगा empty option आपको उसे click कर देना है आप जैसी उसे empty option किजेगा वो भी लेगा क्या इसे permanently delete करना चाहते है आप किजेगा yes empty recycle bin और हमेशा के लिए वो data डिलीट हो गया आपको यह से recover नहीं कर सकता तो recycle bin एक तरह से अच्छा feature भी है जहां हम अपने जुकलती से data delete हो है उसे recover कर सकते है पर साथ ही साथ हमें बहुत careful भी रहना पड़ेगा कि हम अगर कभी sensory data delete करते है तो वह कोई तीसरा आदमी यूज ना कर पाए तो हमें recycle bin से उसे delete कर देना चाहिए तो आज हमने इस वीडियो में यही सीका कि recycle bin हमें कहा मिलता है दोस्तों यह बहुत ही easy step था पर क्योंकि यह नए mobile माच कल मिल रहा है तो बहुत लोगों को यह नहीं पता तो इस वीडियो के ही मक्साथ था कि आपको इसके बारे में बताया जाए तो मेरे चैनल को like और subscribe जरूर करिजाए दोस्तों और आगे ऐसी informative वीडियो के इंतिजार क है